अब आपने कई सारे बंदों को PUBG में गलत सीन करते देखा होगा, नसे में खेलते देखा होगा यार आज जिन्दगी में पहली बार मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं बोट को नसे में देख रहा हूँ तो भाई लोग कैसे हूँ, तो यार वेलकम दी बैग, बैग दी वेलकम और स्वागत आपका एक बिरा न्यूप गलत सीन से भरे पड़े पबजे दों वाईल गिम प्ले वीडियो में और यार 31 किल हो जाते हैं ये मेरे ख्याल से दूसरी बार ओ रहा है सीजन में नहीं तो यार बंदे ही नहीं मिलते अभी देखो रोजोग आ रखाओं यहां पे भी बंदे नहीं मिलेंगे लेकिन इतना भटकता हूँ मैं इस मैच में हर जगा पहुचा हूँता हूँ मैं तब जाके बड़ी मुश्किल से किल होते हैं खेर जो भी सीन होंगे थोड़ा आगे जाऊंगे फिला रोजोग आ रखाओं एक सस्ती उजी मिल रखी है मुझे अभी और हमारे भाई भी उसी घर पे आते हैं जहां पे मैं पहले घुच रखाओं हरा नीचे भाई होते उपर मैं होता हूँ मैं नीचे कुटता हूँ भाई उपर चड़ जाते हैं और अब आपको देखने को मिलेगा कि क्यूं कहीं पे भी बंदे नहीं मिलते आजकल और यही एक वज़ा है जिस वज़ा से आर बंदे कहीं पे भी देखने को नी मिलते जो भी बंदे मिलेंगे जो भी किल मिलेगी ढंग से वो आखरी जोन में मिलती है हाना क्योंकि यार गाड़ी उठाई भाई ने अब वो न जाने कि धर जाएगा वो बग्गी वाला बंदा एक बंदे को तो पकड़ लिया रस्ते में लेकिन यार जो दूसरा है वो पतानी स्टालबर जरकी कहां पे पहुँचेगा अब और थोड़ी सी गर्मी क्या बढ़ गई भाई ने कपड़ी फेक दिये ठीक है नंगा पुंगा पतानी कहां से भगते वे आ रहा है मेरे ख्याल से ये भी बाईक लेके भग जाता अच्छा हुआ टैम पे पहुँच गया मैं तो देखो रोजोक में आके तीन बंदों की या नहीं तो वो भी नहीं मिलता उसके बाद यहां रोजोक में बचे कुछे बॉट पेल लाओ मैं यह होता है भाई जहां पे वियुतरो दो तिन बंदे मिलते हैं बाकी बॉट पेलो फिर भटकते रहो पूरे मैप में और कभी-कभी भटकने के बावजूद भी किलने मिलत खेर यहां पे जो भी बंदे बचे कुछे पड़े होते उनको पेल देता हूँ मैं लूटना चालू करता हूँ और लूटने के बाद धैड़ पैड़ निकलते हैं और उसके बाद रोजोक छोड़के सीधा जूर जा जाते हैं अब देखो आजकल सीन क्या होता है अगर यह दूर होती है तो भाईया बंदे पहुचे वे होते गाड़ी लेके तो करना क्या था मैं भी गाड़ी लेकर आ जा तो खिल का भूका मैं भी हूं खिल चाईए यार केटी कैसी बढ़ेगी और यहां पे बंदे होते हैं और वो घूली चलाएंगे अपने पे अभी और यहाँ पर यार डीपी पटकनी की अवाज आती है तो हम भी यही रुख जाते हैं और यहाँ जोर्ज में भी सिर्फ और सिर्फ तीन बंदे मिलते हैं हना रोजोग उतरा वहाँ पे तीन बंदे मिले जोर्ज आया यहाँ पे भी तीनी बंदे मिलने यार चल क्या रहा है यहाँ पब जी में और यहाँ पे हर जगह पे यही सी नूर है तीन बंदे पेल लाओ एक बौट मिलना है और बौट से यादाया आगे जाके आपको एक नसीला बौट देखने को मिलेगा मतलब आपने देखा होगा यार बंदे नसीले खेलते हैं ना बिल्कुल कुझी भी करते हरकत लेकिन आज बॉट के नसे मैं आपको दिखाऊंगा खेर इससे पहले कि मैं जाओं और बॉट गलत हरकते कर दे हमारे साथ हम बेड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एकस बैट जिसके मदद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट, फुटबोल, बोली बोल, बास्केट बॉल और इसके साथ-साथ e-sports पे भी बैट लगा सकते हो और अपनी prediction skills के थुरू पैसे अन कर सकते हो, साती साथ इसमें आपको 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके पहले deposit में अगर आप मेरा promo code यूज करते हो, जो की comment section में दिया गया होगा और इसमें कई सारे mini games भी आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप games खेलके भी पैसे अन कर सकते हो तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीज का सोक है तो आप इसे try गर के देख सकते हो, इसकी link comment section में होगी, बिल्कुल top में और उसे के साथ तुमारा भाई पोचंकी आ गया है, और देखो ज़रा भाई किधर पे camping कर रहे है अब ये scene जो उस बंदे ने किया, आपके साथ भी हो आओगा ठीक है, आप घर पे बैठे हो, बिल्कुल मस्ती मोज, आपके अपनी गलत scene चल ले है अचानक से धैड़ पे रिष्टेदार आ जाते हैं तो आप बिल्कुल छुपके देखते हो, अरे भाईया, कोन आ गया या गाड़ी लेके और देखो हम तो धीट यार, एक बंदा हो, डेड़ बंदा हो, आधा बंदा बैठाओ गुसके जरूर पे लेंगे अब देखो बंदा छट पे चड़ा है हना, लेकिन नीचे भी मुझे कोई दिखता है तो मुझे लगता है यार, भाई का टीमेट होगा लेकिन देखो कौन होता है ये अब आपने कई सारे बंदों को पबजी में गलत सिन करते देखा होगा नसे में खेलते देखा होगा यार, आज जिन्दगी में पहली बार मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं बोट को नसे में देख रहा हूँ बोट को नसे में, मतलब भाई क्या चल ला है आजकल पबजी में बोट खिड़की फांद के अंदर आता है उसके बाद लेट के आगे बढ़ रहा है भाई ऐसे नसे तो कोई भी नहीं करता है यार, किसी बंदे ने आस्तक ऐसे नहीं किये जो ये नसा बोट कर रहा है क्यार हम क्या ही बोल सकते है यार, पबजी मतलब अजूबाई गे में भाई कुछ भी हो जाता है यहां पे क्यार उस बंदे को ढूड़ने में आ जातों जो चट के उपर बैठा था और भाई चट से कटली होते हैं और इन भाई का जब चट से मन भड़ जाता है भाई नीचे आके बैठ जाते हैं वो भी सीडियो की नीचे ये भी नहीं कि कहीं पे ठीपी भी लेलू ये भी नहीं कि कहीं कोने में गुज़ जाओ भगलू नहीं भाई भाई नीचे आते सीडियों के नीचे बैट जाते धेड़ पेड़ हाना मतलब बंदा जब मैं गाड़ी से आ रहा था भाई चट के चज़े के उपर बैठे थे चट पे भी नी था यार बंदा चट से भी उपर था ये ये भाई अलग लवल में था उसके बाद जब मैं अंदर आता हूँ भाई सीडियों के नीचे आ जाते हैं खेर भाई को पकड़ लिया पुष्टाज करने की कोशिश चलती है हाना लेकिन यार कुछ नहीं बोलते भाई भाई का माईक बंद रहता है तो हाँ भाई की पेटी बनानी पड़ी खेर उसके बाद मैं मिल्टा आ जाता हूँ यार इस मैच में मैं कहां कहां नहीं गया पोचंकी जा चुका हूँ रुजोग जा चुका हूँ जोड जा चुका हूँ अब मिल्टा आना पड़ रहा है यार ख्यार यही सब करना पड़ता है ज़्यादा खिल चाहिए तो ऐसे ही भटकते रहना पड़ता है पूरे दिन भर और आखिर कार जाके मेरा भटकना कामियाब हुचाता है मतलब जितना मुझे लग रहा है यार कम से कम 3-4 बंदे दबा के गूलिया चला रहे है गाड़ी पे डैमेज देते हम लोग यहाँ पे रुक जाते हैं मैं बोलता हूँ यार इनको पकड़ के पेलेंगे और गिल्ली सूट वगेरा भी आयार डिरॉप वगेरा लूटे थे लेकिन मेरे काम की गन्ने मिली खेर जो भी हो इन लोगों को देखने के लिए मैं यहाँ पे रुका होता हूँ कि कोंसे घर से यह फाइरिंग कर रहे हैं और उत्रे में ही ये लोग भगने की तयारी में आ जाते हैं और हमारे भाई एक बंदा नोग कर देते हैं तो देखू अब हमसे कद्दू भी नहीं रुका जाएगा पूरा मैज गाड़ी गुमाई है यार आखिर कार जाके एक्शियोन मिला है तो हम भी गाड़ी लेके चड़ जाते हैं इन पे लेट जा लेट जा और यहां पर तीन बंदे नौक पड़े होते इनके और एक बंदे को यार समूक के अंदर एज़स करके पेला कताई तो अब रस करना ही पड़ेगा बिल्कुल और इसी के साथ ये बूरी सुकॉट ढिल जाती है और यहां पर मेरे ख्याल से मैंने तीन मंदों को जाड़ी में अज़स करके पेला जाड़ी में नहीं यार क्या क्या बोला हूँ समूक मैं ज़स करके यार बोट के नसे मुझे लग रहा है मेरे दिमाग पे चड़ गए है कमेंटरी भी नहीं ठीक से कर पा रहा हूँ क्यार वो सब छोड़ो भाई लोग इस समूक मैं ज़स उजस के लिए यार लाइक जरूर पेल देना अब देखो समूक बहुत बढ़िया चीज है लेकिन अगर आप ओपन में हो और मेरी तरह डीट बंदे आपके सामने घड़े जिनको यार कदू फरकनी पड़ता ये गूलिया बरबात करने से तो यार आपको समूक मैं ज़स करके भी पेला जा सकता है मतलब यार मैं तो समूक मैं ज़स के लिए यार लाइक पिलना मत भूलना पिलकुल ठोक के निला ठैप कर दो और ये जो मैं ठुकान करता हूं न इससे आर एक दिन मेरी घर पे ठुकान होने वाली है वो भी बहुत जोर से ठुकान होने वाली है चीजे चुझे टूरती रहती यार लेकिन क्या करे आर जूस बहुत है तो करते रहना पड़ता है खेर वो सब छोड़ो भाई लोग तैयार हो जाओ क्योंकि अब बहुत ही जादा जहर थोड़ा आगे जाके बहुत ही जादा जहर सप्रे वागेरा देखने को मिलेगा आपको एमफोर का आप यह तो यार सस्ता सप्रे है इसकी भात नहीं हो रही है आगे जाके पुरी सकोड निक्टा देंगे अब यहां पर सीन क्या होता है जब मैं गाड़ी से इधर रुक रहा हुता हूँ तब मैं साब को देख लेता हूँ लेकिन जब मैं सको फुलतो भाईया साब गाया ठीके सक्रीन में नहीं दिखरा जाडी में नहीं दिखरा गाया बिल्कुल उसके बाद थोड़ी देर मैं होस में आता हूँ बोलता है यार डंग से देखू दिखेगा जरूर और तब जाके साब दिखता है तो मैं बोलता है यार सपरे तो हुआ नहीं अपने से क्यों ना कटा कट करके पिला जाए तो एकाद गोली चला के यार आखिर कार साब को मैं पिलता हूँ अब उस भाई के बाकी साब दोस्त किदर है हमें कदू भी नहीं पता खैर यहाँ पे मैं गाड़ी लाता हूँ और यहाँ पे तीन बंदे बैठे हैं शायद वो बंदा इनी की टीम का था और यार एजजस आज बहुत ही जादे हो रहे हैं मतलब गोलिया चला रहा हूँ बीच में पेड़ के पत्ते आ गए खैर उसके बाद भी जैसे ऐसे मेरे सस्ते तुक्के लग जाते हैं और बंदा ढिल जाता है गलती से तो करना क्या थायार गाड़ी उठाओ और देपटक के मारो घर पे और मुझे लगा थायार हर कोई घर के अंदर बैठा होगा लेकिन वो बंदा पता नी राइट से किदर से आ रहा है खैर उस भाई को मैं रस्ते में पकड़नेता हूं और अब छत वाले बंदे की बारी भाई यहां आधे से जादा बंदे नंगे पूंगे क्यों बैठे हैं चत के उपर वाला बंदा भी भाईया नंगा गूम रहा है बिल्कुल छत में हवा दबा के कारे भाई खैर जो भी ओ तीन बंदे यहां बैठे होते हैं चौथा बंदा होता नहीं इनका क्योंकि जहां तक मुझे लग रहा है वो जो पीछे साप बना था वही इनका चौथा टीमेट था खैर जो भी हो इन लोगों की पेटी बना देते हैं और जो निस बार काफी अलग जगा बन रहा होता है मैं सियोन की तरफ और यार आखिर में जो साप मिलेगा ना भाई उससे खतरनाक साप मैंने जिन्दगी में आज तक नहीं देखा मुझे लगता है मैं कई बार ये बोल चुका हूँ लेकिन यार हर बार है सीसी नोते हैं हर बार है सीसी नोते हैं भाई करते करते हर बार हर एक मैच के बाद जब भी मैं सापों से मिलता हूँ ये खतरनाक ही होते जाते हैं क्यार वो तो end में होगा देखना जरूर फिलाल के लिए जा रहा हूँ मैं क्यूंकि आगे गूरियां दबाके चल लिए और मैं इसलिए भी जा रहा हूँ क्यूंकि यार 22 के लिए और बंदे आपस पे ठिल जाएंगे तो मेरे साथ गलत सीन हो जाएंगे रस तो करना ही पड़ क्यार अब चार चार और जैसे मैं ये बात सुनता हूं न क्यार तीन-चार बंदे उपन में मैं बोलताओ यहीं प्रो को काड़ी को कर दो कुछ उप कि अब और यहां पर जब मैं गूलिया चलाना बन करता हूं ठीक है जब मैं गूलिया बर्बाद करना बन करता हूं मुझे पता चलता है यार, 4 किलो चुके हैं यहां पर ठीक है ये बन्दे भया फुल चोड में आये थे, एक बन्दा नोक पड़ा था, पहले तो यार मैं सबसे पहले उस पर गोली चलाता हूं बाकी बन्दे मुझे पेल दे, मुझे कद्दू फरक नी पड़ता, गिल चुराना जरूरी होता है बहुत तो पहले मैं उस बंदे की गिल चोरी करता हूँ और ये लोग अपने में मस्त होते हैं ये लोग आगे किसी से फाइट ले रहे होते हैं मैं पीछे से आता हूँ और चारो के चारो को पेल देता हूँ अब देखो इन लोगों ने बचने के लिए सब कुछ कर लिया ठीक है पेड़ के पीछे चल लिये समोग कर दिया आखरी बंदा यार समोग कर रहा था करते करते पकर लिया भाई को और एक बंदा भगने की भी कोशिस कर रहा था उसे भी लपेट लिया बिल्कुल अब देखो M4 4X का मुझे नहीं पता क्योंकि M4 4X हच से जाता सस्ता चलाता हूँ मैं लेकिन M4 6X थोड़ा बहुत काम चला हूँ चल जाता है तो यार मज़ा टैप आ जाता है सप्रेक से खैर जो भी हो चार बंदे पेलने के बाद मैं खुछ टैप हो जाता हूँ मैं बोलतों यार बस चिकन हो जाए मज़ा टैप आ जाएगा सेटिस इंफेक्शन पूरी मिल जाएगी तो थोड़ा समल के खेलेंगे ठीक है रसी करेंगे अभी भी और हमारे भाई को पबजी में भी रिंगा रिंगा खेलना है ठीक है गाड़ी हम घुमाए जा रहे बंदा पेड़ पे घुमे जा रहा है खैर भाई को भी पकड़ लिया लेकिन अब जो भी बंदे बाकी है वो आगे की तरफ ही बाकी है अब देखो हमारे भाई ये डर्सिया का कवर तो बना देते हैं ये सस्ती गाड़ी का कवर बना देते लेकिन अगर गाड़ी फ़ट गई न तो बचना बहुती मुस्किल हो जाएगा लेकिन देखो हर कोई मेरी तरह धेट नहीं होता हर किसी को गोली बरबात करने का सोक नहीं होता तो वो लोग गाड़ी नहीं फोड़ते क्योंकि अगर गाड़ी फोड़ देते तो यार बखके जाना पड़ता जोन में आपको ही बता यार, जोन अपने पर नहीं बनेगा मतलब 100 में से 500 बार जोन अपने पर नहीं बनता तो कुई नहीं बात नहीं है इसमें माज़ा टैप आजाता है, सारी किल सारी केदी, उसी मैच में बचा लेते हैं घेर जो भी हो, मैं राइट ये पत्थर के तरफ भगता हूँ हना काफी महंगा पत्थर दिख रहा है और मुझे नहीं लगता कोई नेट करके पेल पाएगा मुझे खैर कुछ कह नहीं सकते हैं कुछ भी हो जाता है तो मैं अपनी M24 उठाता हूँ हना बगल वाले बंदे से M24 उठाता हूँ जिसका पूरे मैच में कोई भी इस्तमाल नहीं होगा या तो मुझे ही ऐसा लग रहा है या तो फिर यार इस मैच में मैं कुछ जादा ही समूक मैच ज़स्ट कर रहा हूँ और यहां पे पहले मुझे लग रहा था ये चार बंदे होंगे लेकिन सीन क्या होता है ये बस तीन ही बंदे होते हैं और चौता बंदा गायब है यहां से ठीक है चौता बंदा किसी औरी टीम का है और पता नहीं कहां पे लेटा पड़ा है तो मुझे क्या लगता है देखो रोड के उस पार वैसे भी ये तीन बंदे लेटे पड़े थे तो क्या पता चौथा बंदा इस पार हो जहां पे पीली घास पड़ी है लेकिन सीन बहुत ही अजीब होते हैं यहां पे भाई मैं गाड़ी जान लगा के गुमाते हम लोग लेकिन बंदा नहीं मिलता और देखो मानो या ना मानो इस बंदे से खतरनाक साप मैंने आज तक नहीं देखा कहां पे लेटा पड़ा है कोई भी नहीं पता भाई किसी को नहीं पता मेरे ख्याल से उसे खुद नहीं पता होगो वो कहां पे लेटा है ठीक है सारी जाडियों पे गोली चला दी सारी जाडियों के उपर से गाड़ी ले जा दी बंदा अभी तक नहीं दिखा है और उसके उपर से हमारे भाई के अपने ही नसे है और देखो जून के बाहर हम जरूर गए लेकिन मेरा फाइदा हो गया मुझे एक नया बहाना मिल गया अपसे जब भी में नौकूंगा मैंने यही बुलना है वहिया हमारे बटन ही काम नहीं कर रहे वहिया और वैसे अब गर्वी आ गई तो यार पसीना दबाके होगा काम कैसे करेंगे तो देखो एक समोग बनाया है हमारे साब भाई ने और यार कहां पर ही बैठा होता है वो देखो आप खुद पोरा दूस के पीछे यह वालब आपने दुसक्षाम नहीं कर रहे लाल और यार ये बंदा साबो का सरदार है भाई इससे खतरनक साब आज तक कोई नहीं आए है जहां तक मुझे पता है या आया भी होगा तो यार पेल के चल दिया ओगा तो क्या ही कह सकते हैं तो देखो ये बंदा खमन यहाँ पे इतने सारे चक्कर लगाते कि मैं गिन भी नहीं पाया ठीके कम से कम 30-40 चक्कर यहाँ पे लग जाते भाई बंदा मिलके नहीं देता ठीके 30-40 जादा हो गए लेकिन यार समझो यार फिलिंग को समझो इतनी गाड़ी घुमाते भाई जाड़ी पे गोली चलाली पत्थर पे गोली चलाली हवा में गोली चलाली मतलब मुझे तो बाना ही चाहिए होता है गोली वर्बात करने का लेकिन बंदा नहीं मिला आखिर में जाके बंदे का हेलमेट दिखता हूँ और पेल देता हूँ मैं उसे वहीं पे क्योंकि अगर उसे नहीं पेलता ना मैं तो यार हमारे भाई वैसे भी जून के बाहर गाड़ी लेके जा रहे थे भाई का बटन काम नहीं कर रहा है खेर गर्मी आ रही है तो यार गलत सीन भी वड़ेंगे तो आज के वीडियो में इतना ही भालो गयार बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते लाइक के बटन को ठोक के पेलना मत भूलना नीला टैप कर दो बिल्कुली और अगर आपने भी ऐसे साप से टकर लिया है कभी तो मुझे कमेंट में जरूर बताना यार क्योंकि मेरे तो यार मैं तो भाई फैन हो गया इस साप को भाई कबसे जिंदा रहा ये कितने जक्कर लगाए लेकिन भाई डटे रहे लेटे रहे तो आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकाउट करना मत भूलना उसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोप में तो कल मिलते है भाई लोग यार बाई बाई झाल झाल